तो एमपी, राजस्थान और छत्तीसगढ़, इसके बारे में हर पार्टी अपने पक्ष में रुझान बता रही है। कांग्रेस आई कह रही कि हम फिर दोबारा सरकार बनाने जा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी कह रही है हम सरकार में आने नहीं देंगे कांग्रेस को। आंकड़े भी निकल कर आ रहे हैं, सेफोलॉजिस्ट भी अपनी बात कर रहे हैं। Prashant Kishore एक ऐसे सेफोलॉजिस्ट का नाम है जिन्होंने कई पार्टियों के लिए काम किया, नीतीश कुमार के लिए भी किया है, ममता बनर्जी के लिए भी किया है, हद यह कि कांग्रेस के लिए भी किया है। और एक ऐसी संरचना बनाते हैं पार्टी के मद्देनज़र जिसके बारे में वो बताते हैं कि किसको कितनी सीटें मिलेंगी। उनका बहुत बड़ा बयान आया छत्तीसगढ़ के बारे में, राजस्थान के बारे में और मध्य प्रदेश के बारे में। सुनना बनता है तीनों चीज़ों का। बाकी जो सेफोलॉजिस्ट हैं, बाकी जो सर्वे करने वाले लोग हैं, गोदी मीडिया में जो लोग बैठे हैं वो तो आप जानते हैं कि वो किस पक्ष की बात करते हैं। लेकिन Prashant Kishore की बात सुनिए, उन्होंने क्या लिखा। हिंदुस्तान ने इसको छापा कि एमपी, राजस्थान, छत्तीसगढ़ चुनाव में कांग्रेस या बीजेपी किसे मिलेगी जीत, Prashant Kishore ने दिया जवाब। राजस्थान के बारे में जो एक ज़माने से प्रथा बनी हुई है कई दशकों से कि एक बार कांग्रेस और एक बार भारतीय जनता पार्टी, वहां पर वो कांग्रेस आई को फिलहाल कुछ दिनों से एज देते हुए दिखाई दे रहे हैं। क्योंकि जाहिर सी बात है अशोक गहलोत ने ज़बरदस्त काम किए हैं और वहां भारतीय जनता पार्टी में थोड़ी फूट भी है। वसुंधरा राजे नाराज़ बताई जा रही हैं। आप पहले Prashant Kishore की सुनिए, वरना मैं ही Prashant Kishore बन जाऊंगा। खबर देखिए कि मध्य प्रदेश, राजस्थान समेत कई राज्यों में आने वाले दिनों में विधानसभा चुनाव होने हैं। राजस्थान और छत्तीसगढ़ में जहां कांग्रेस की सरकार है, तो वहीं मध्य प्रदेश में बीजेपी और तेलंगाना में बीआरएस की। किसी भी समय इन राज्यों में विधानसभा चुनाव का बिगुल बज सकता है। हालांकि संसद के विशेष सत्र के बुलाए जाने के बीच वन नेशन वन इलेक्शन के भी कयास लगाए जाने लगे हैं, लेकिन एक्सपर्ट्स मान रहे हैं कि अभी काफ़ी समय है। ऐसे में आगामी विधानसभा चुनाव पर ही होंगे। इन विधानसभा चुनाव को लेकर जन स्वराज, इन्होंने अपना बना रखा है प्रोग्राम, जन स्वराज के प्रमुख Prashant Kishore ने अपना अनुमान जताया है। पीके पूर्व में कांग्रेस, बीजेपी, टीएमसी समेत कई तमाम दलों को चुनाव में जितवाने में मदद भी कर चुके हैं। हालांकि कांग्रेस की जब बागडोर संभाली थी, कांग्रेस की हालत और ज़्यादा खराब हो गई थी, उत्तर प्रदेश की बात। टाइम्स नाउ के इंटरव्यू में Prashant Kishore ने जब राज्यों के विधानसभा में हार जीत को लेकर सवाल किया तो उन्होंने किस राज्य में किस दल को बढ़ा था इसके बारे में बताया। पीके ने कहा कि राजस्थान में बीजेपी थोड़ा सा आगे है, लेकिन कांग्रेस ने पिछले कुछ महीनों पर जमीन पर वापसी की है। वही बात मैं आपको कई एपिसोड में बता चुका हूं। लेकिन अब भी बीजेपी को थोड़ा आगे है।
मध्य प्रदेश चुनाव पर prashant ने कहा कि एमपी में लड़ाई का, काफी कड़ी है, लेकिन मार्जिन से बीजेपी को थोड़ा एडवांटेज दूंगा और छत्तीसगढ़ में भी कड़ी फाइट है। कई लोग मान रहे हैं कि कांग्रेस के लिए काफी आसान है, लेकिन लग रहा है कि कांग्रेस अभी आगे है, पर कड़ी फाइट है। इसके अलावा तेलंगाना के बारे में Prashant Kishore ने दो टूक कहा कि वहां बीआरएस की बीआरएस तेलंगाना में चंद्रशेखर राव जीत जाएगी। rahul गांधी अगर वहां दौरा कर गए, बीआरएस की बात कर रहा हूं तेलंगाना की, मध्य प्रदेश और राजस्थान पर भी आऊंगा, इनका तो आकलन है ये, लेकिन rahul गांधी अगर वहां कुछ दो चार मीटिंग बड़ी कर गए तो तेलंगाना के हालात पलट सकते हैं, क्योंकि तेलंगाना के बहुत सारे नेता कांग्रेस की तरफ जा रहे हैं और इसमें कोई दो राय नहीं है कि वहां बीआरएस चंद्रशेखर की जो पार्टी है वो नंबर वन थी और है भी, और लग भी रहा था पिछले दिनों के वो बिल्कुल क्लीन स्वीप कर जाएगी, लेकिन कांग्रेस ने अब आके टाइट वहां पर जो फाइट है वहां पर बहुत ज़्यादा टाइट कर दी है। अब दर्शकों, राजस्थान की बात मैं आपको बताऊं, राजस्थान में ये वाकई इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन वहां जातीय समीकरण हमेशा मैचेस जिताता है, चुनाव जिताता है। अलग अलग रीजन में अलग अलग लोग हैं। सचिन पायलट और अशोक गहलोत की लड़ाई जब थी तो माना यह जा रहा था कि ईजिली भारतीय जनता पार्टी आ जाएगी, और अब भी ऐसा ही लगता है, चूंकि पिछले रिपोर्ट को अगर देखें तो वाकई लगता है। लेकिन जैसा कि Prashant Kishore ने कहा कि कुछ काम किया है ज़मीन पर, अशोक गहलोत की चिरंजीवी स्कीम ले लीजिए, पाँच सौ रुपये का सिलेंडर ले लीजिए, या स्वास्थ्य से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं, पच्चीस लाख रुपए का बीमा दे रहे हैं वो लोग। और वहां भारतीय जनता पार्टी इसके तर आपस में अंतरकलह है, तो उम्मीद की जा सकती है कि जैसा बता रहे हैं Prashant Kishore के ज़मीन पर कुछ वापसी की है, कांग्रेस आई वहां दोबारा से आ जाए। अब आ जाइए मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में ये बिल्कुल उल्टी बात बता रहे हैं मेरे नज़दीक, हालांकि पिछली बार भी वहां कांग्रेस ने ही सरकार बनाई थी, जीत गई थी, एक आध सीट शायद कम रह गई थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी और बीजेपी के बीच में ज़्यादा अंतर नहीं था, पाँच सात सीटों का फर्क था। शायद 109 मेरे ख्याल से भारतीय जनता पार्टी की आई थी और 114-15 शायद इसकी कांग्रेस की आई थी। वहाँ आपको मालूम है कि सरकार को डेढ़ साल के बाद पलट दिया गया। वहाँ जो हाल हुए आपको मालूम है कि वहाँ ज्योतिरादित्य सिंधिया साहब अपने विधायकों को लेकर के वहाँ उनसे सरकार को गिरा दिया। तो माना यह जा रहा है कि शायद वहाँ पर इस बार एंटी इनकम्बेंसी भी है, लगभग 18-20 साल की मान के चलिए, चौथी बार यहाँ शिवराज चौहान वो थे। योजनाएं पर योजनाएं वो बराबर ला रहे हैं, लेकिन ज़मीन पर हालात बहुत ख़ास नहीं हैं। तो मध्य प्रदेश में कांग्रेस का एज ज़्यादा है, हालांकि ये टाइट टक्कर बता रहे हैं। तो दर्शकों, Prashant Kishore की बात को भी मायने रखा जाता है, लेकिन इन दिनों इन्होंने थोड़ा सा राजनीतिक गलियारों में कदम रखना शुरू किया है।
और नीतीश कुमार के पहले करीबी थे, अब उनके खिलाफ हो गए हैं, बिहार में अपनी ज़मीन तलाश रहे हैं। और शायद बिहार के अंदर जो गठबंधन बना हुआ है तेजस्वी यादव यानी कि लालू प्रसाद यादव की पार्टी का और नीतीश कुमार का, उसको ये चोट पहुंचाने के पूरे मूड में है, क्योंकि गली मोहल्ले में नुक्कड़ पे वो काम कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको दर्शकों चुनाव की एक नेचर बता के अपने एपिसोड को ख़त्म करता हूँ। सारे चुनाव रखे रह जाते हैं जब हवा चलती है जातियों की, जब हवा चलती है धर्म की। शीला दीक्षित ने क्या बनाकर रख दिया था दिल्ली को, आप जानते हैं। 20 बरस पहले, 15 बरस पहले जो दिल्ली लोग जाते थे यूपी के तरफ से उधर से, वापस जब आते थे तो काला रंग हो जाता था, इतना डीजल, इतना पॉल्यूशन। लेकिन शीला दीक्षित ने क्या हाल किया वहाँ, ये तमाम चीज़ें आपने देखी हैं। लेकिन उसके बाद नई चीज़ आई, केजरीवाल नया नक्शेबाजी के साथ आए, शीला दीक्षित को घर बैठा दिया, हरा दिया। हालांकि केजरीवाल ने बहुत अच्छा काम किया, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन मेट्रो की बात ले लीजिए या दिल्ली के अंदर तमाम चीज़ों को बदलने की बात लीजिए, वो शीला दीक्षित ने की थी। नीतीश कुमार वहाँ शानदार काम कर रहे हैं, लेकिन फिर भी भारतीय जनता पार्टी बड़ी पार्टी बन गई थी उनसे। बहरहाल ये एक समीकरण थे जो Prashant Kishore ने बताया। आपको खबर कैसी लगी, अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। नेक्स्ट टाइम मैं किसी खबर के साथ आता हूँ। जय हिंद।